हेलो एवरीवन, तो आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे और हेल्दी होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं creamy cheesy tasty macaroni pasta. तो चलिए बिना लेट किए हुए अपनी recipe को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे pasta सॉस। तो एक पैन में हम लेंगे 2 टेबलस्पून ऑयल और उसमें डालेंगे 1 tbsp Butter. देन इसमें हम ऐड करेंगे 2 फाइनली चॉप्ड Garlic और ऐड करेंगे Chilli flakes. देन ऐड करेंगे मिक्स्ड हर्ब हाफ टेबलस्पून। सबको अच्छे से सौटे कर ले। जब इसमें से एक अच्छा सा अरोमा आने लगेगा, यानी कि खुशबू आने लगेगी, देन हम इसमें ऐड करेंगे फाइनली चॉप्ड Onion. अब सबको अच्छे से सौटे कर ले, थोड़ा Onion का कलर लाइट हो जाएगा। देन हम इसमें ऐड करेंगे Tomato puree 1.5 cup. सबको अच्छे से स्टर कुक कर लीजिए। जब ये अच्छे से कुक हो जाएगा तो इसमें से ऑयल धीरे-धीरे सेपरेट होना स्टार्ट हो जाएगा। देन हम इसमें ऐड करेंगे Chilli powder half tablespoon और ऐड करेंगे Pepper powder half tablespoon. फिर ऐड करेंगे Salt हाफ टेबलस्पून। अब इसमें ऐड करेंगे हम Tomato sauce 2 tablespoon. सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इसमें ऐड करेंगे हम हाफ कप वाटर और हाफ कप Milk. अब इसको अच्छे से कुक होने दें। जब इसकी ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाएगी तो अच्छे से कंबाइंड हो जाएगा, तब ये अच्छे से कुक हो जाएगा। तो देखिए आपका pasta सॉस बनके रेडी हो चुका है। तो अब चलिए हम अपने macaroni pasta को बॉईल करते हैं। तो सबसे पहले एक पैन लेंगे और उसमें डालेंगे वाटर और उसमें डालेंगे 1 tbsp Salt. जब ये अच्छे से बॉईल हो जाएगा तो हम ऐड करेंगे अपने macaroni pasta 1.5 cup. अब इसको 8 मिनट तक बॉईल होने के लिए हम छोड़ देंगे, बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि नीचे से लगे नहीं। तो चलिए अब इसको चेक करते हैं कि ये परफेक्टली कुक हो चुका है या नहीं। तो ये परफेक्टली कुक हो चुका है। अब हम अपने pasta को छान लेते हैं। अब इसको ऐड करेंगे हम सॉस में और इसको 2 से 3 मिनट तक पकने देंगे। तो देखिए ये अच्छे से कुक हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे हम Processed cheese 1/4 cup और ऐड करेंगे इसमें Mozzarella cheese हाफ कप। अब इसको 2 से 3 मिनट तक कुक करेंगे ताकि चीज़ जो है अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो देखिए आपका cheesy tasty pasta बन के रेडी हो गया है। तो आप इसको गर्मा-गर्म सर्व कीजिए, आप भी खाइए, अपनी फैमिली वालों को भी खिलाइए। ऐसे ही और मज़ेदार recipes देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks for watching.